हर हर महादेव, जय माता पार्वती की। भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhakti Gyan Ganga में। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हम भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की तृतीय तिथि को हम हरतालिका तीज की पूजा विधि कर, पूजा करते हैं और हमें जो है पूजन के बाद में चौकी विसर्जन करना होता है। तो चौ, चौकी का विसर्जन सेम डे नहीं किया जाता है और अगले दिन जो है चौकी का विसर्जन किया जाता है। तो आप चौकी का विसर्जन कैसे करेंगे, चढ़ाई गई सामग्रियों का हमें क्या करना है, कहाँ पर देना है, कैसे विसर्जन करना है, उसकी संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा समझने के लिए। यदि वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके। तो देखिए, हमने यह पूजन शाम के समय किया था और जब यह पूजन हो जाता है और जब दीपक हमारा शांत होता है तो हमें जो है चौकी का विसर्जन करना है। तो देखिए, सबसे पहले तो आप यहाँ पर जो है दीपक शांत हो गया है तो आप थोड़ा सूक्ष्म पूजन कर लें, जैसे कि कुछ खिला पिला दे, उसके बाद ही चौकी का विसर्जन किया जाता है। तो देखिए, हम यहाँ पर तीन बार ताली बजाएंगे इस प्रकार से और थोड़ा सा चौकी को हम हिला देंगे और, और उनसे भगवान से जैसे कि हाथ जोड़ करके प्रार्थना करेंगे कि आप अपने लोक को गमन कीजिए और अपना आशीर्वाद दे करके अपने लोक को गमन कीजिए, ऐसी प्रार्थना करनी है। और उसके बाद में देखिए, जो हमने जो भोग प्रसाद अर्पित किया था, वैसे तो ये बायना सासू माँ को दिया जाता है, ननंद को दी जाती है। यदि आपके घर में सासू माँ या ननद नहीं है तब ये आप ये भोग प्रसाद किसी ज़रूरतमंद को या ब्राह्मणी को मंदिर में दे सकते हैं। और जो ये सुहाग की सामग्री आपने अर्पित की है, इसमें से कुछ सामग्री आप अपने यूज़ में ले लें और बाकी चीज़ें जो है हमें दान करनी है। तो दान में क्या-क्या करनी है वो देख लीजिएगा। दे जैसे कि आप सिंदूर दान कर सकते हैं, मेहंदी, चूड़ी जो भी आपने चढ़ाई है उसमें से आप दान कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है पूजा की ये श्रृंगार का सामान हमें दान करना है। और जो ये भोग में हमने जल का लोटा रखा था, इस जल के लोटे को आपने पहले पूरे घर में छिटक देना है और बाकी जल आप किसी गमले में डाल दीजिएगा, लेकिन ध्यान रखें तुलसी के गमले में नहीं डालना है। और बाकी ये जो भोग प्रसाद रखा है, इस भोग प्रसाद को आप अपने परिवार में बांट करके स्वयं भी ग्रहण करिएगा। तो इस तरह से ये जो भोग प्रसाद है आपने घर में इस्तेमाल करना है, प्रयोग में करना है। तो ये चीज़ें हैं जो माता का आशीर्वाद है। और ये जो दक्षिणा है आप किसी ज़रूरतमंद को दान दे सकते हैं या फिर आप जो श्रृंगार की सामग्री ली है उस पे रख करके भी आप दे सकते हैं। जिसे भी आप ये श्रृंगार की सामग्री दान करेंगे उनके चरण जरूर छू करके आशीर्वाद ले लीजिएगा।
और ये जो फूल पत्तियां हैं एक बर्तन में हमें इकट्ठी कर लेनी है, जो कि इन फूल पत्तियों का हमें विसर्जन करना है। और ये जल विसर्जन और भूमि विसर्जन किया जाता है। और देखिए, अगर आपने पार्थिव शिव परिवार बना करके पूजन किया है तो आप उसको भी जल विसर्जन या भूमि विसर्जन कर सकते हैं। यदि आपके घर में कच्ची जमीन नहीं है तो आप वैसे आजकल गमले हर घर में मिल जाते हैं एक आध, तो आप उस गमले में डाल दीजिएगा, ये खाद का काम करेगा। तो देखिए, जो हमने शिवलिंग के नीचे बेलपत्र रखा था उसे भी हम हटा लेंगे इस प्रकार से, तो ये जल विसर्जन भूमि विसर्जन हो जाएगा। तो हमें कोई भी चढ़ाई हुई सामग्री का दोबारा यूज जैसे फूल पत्तियों का नहीं करना है। ये जो आपने यज्ञोपवीत यानी जनेऊ चढ़ाए हैं, ये आपके घर में कोई पहनता हो तो उसे पहनने के लिए दे सकते हैं, नहीं तो आप ये मंदिर में ले जा करके पंडित को दान कर सकते हैं। और देखिए, मैंने यहाँ पर मिट्टी का जो दीपक जलाया था इसका भी विसर्जन करना है और ये फूल पत्तियां हैं इसका भी हमें विसर्जन करना है। और जो प्लेट है इसे धुल करके आप वापस पूजा में रीयूज कर सकते हैं। तो देखिए, जितने भी चने हमने अंकुरित चने चढ़ाए थे, अंकुरित चने चढ़ाने से ये होता है कि हमारी वंश वेल में वृद्धि होती है। तो ये हरतालिका तीज में भीगे हुए चने अर्पित किए जाते हैं, आप जरूर से चढ़ाएं और इसको प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। जिन्हें संतान नहीं होती उन्हें संतान की सौभाग्य प्राप्त होता है, सुख प्राप्त होता है। तो ये माता का आशीर्वाद होता है, तो आप जरूर से खा लें। और देखिए, शिवलिंग है, शिवलिंग पर हमें क्या करना है, जल का छींटा लगाना है और साफ कपड़े से, जो कि हमें तस्वीर में भी छींटा लगाना है, तो इन सभी को छींटा लगा करके ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करके आपने इन छींटा लगाना है और साफ कप, स्वच्छ कपड़े से हमें इन्हें पोंछ करके वापस अपने मंदिर में स्थापित कर लेना है। यदि आप मंदिर में आपके घर में ज़्यादा मूर्ति तस्वीर आदि है तो आप इसे लाल कपड़े में लपेट करके आप वापस से घर में रख दीजिएगा। और देखिए, जो ये कलावा है आप अपने ऐसे हाथ में पहनने के लिए किसी को भी घर में दे सकते हैं पहनने के लिए। तो ये ये जनेऊ जो कलावा है रख लीजिएगा और तस्वीर को अच्छे से पोंछ लीजिएगा साफ कपड़े से इस प्रकार से, और इसे वापस से मंदिर में स्थापित कर लीजिएगा। आप चाहे तो लाल कपड़े में लपेट करके भी रख लीजिएगा। जब शिव जी का कोई भी पूजन आता है तब आप उसमें इस तस्वीर को रख करके पूजन कर सकते हैं। घंटी को भी वापस मंदिर में रख लीजिएगा, क्योंकि हमें सुबह शाम आरती करनी होती है तो घंटी चाहिए ही चाहिए होती है। और देखिए, जो हमने अक्षतों का आसन दिया था, इन अक्षतों का क्या करना है, आप अपने छत पर रख दीजिएगा, पक्षी आदि खा लेंगे, कबूतर आदि खा लेंगे। अगर आपके यहाँ पर पक्षी आदि नहीं आते हैं तब ये आप गाय को खिला सकते हैं या फिर मछलियों को खिला सकते हैं। उसके बाद में जो ये आसन है, यदि आपने नया आसन बिछाया है तो मंदिर में दान दे सकते हैं, नहीं तो आप इस आसन को धुल करके पूजा में यूज कर लीजिएगा, चौकी पर छींटा लगा करके दोबारा से यूज कर लीजिएगा। तो इसी तरह से जो है हरतालिका तीज की जो चौकी विसर्जन बहुत ही सरल वे में किया जाता है। तो मैं आपको ये सारी जानकारी दे दी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय माता पार्वती अवश्य लिखिएगा।